भट विश्वास अचल नीज धर्मा भट विश्वास अचल नीज धर्मा भट विश्वास अचल नीज धर्मा तीरत राज रयाग शुकर मा तीरत राज रयाग शुकर भट विश्वास अचल नीज धर्मा तू खुदा तो नहीं हो गया मेरे माना अलग बात है मेरे पूजा अलग बात है तू खुदा तो नहीं हो गया पारवती एक बात तो नारज जी नहीं साप दिया वगवन को उसके कारण उन्हें अवतार लेना पड़ा पारवती जी नहीं कहा कि मेरे गुर्देव ने और साप ना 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 मेरे गुर्देव तो साप कभी दे ही नहीं सकते बोले क्यों नारत विश्णू भगत पुनिग्यान पारवती जी नहीं कहा यदि मेरे गुर्देव ने साप दिया भी होगा तो कोई नो कोई भगवान ने अपराद किया होगा का अपराध रमापत की नाव मेरे गूरुजी तो करुणा के सागर है दया के सागर है उन्होंने कभी छोटों को साप नहीं दिया फिर बढ़ों की तो बाते गया और फिर वो द्यनुराजिन का नाम जबते हैं फिर उन्हें साप कैसे दे सकते हैं पारवती कभी कभी जीव के जीवन में कभी कभी जीव के जीवन में नजाने कौन से रास्ते से विकार गुश जाए और विकार के बसीवूत होकर के जीव नजाने क्या कर बैठे लेकिन समझदार लोग खुश्यार लोग यदि किसी व्यक्ती को गलती करते हुए देखते हैं तो वो समझ लेते हैं कि इस पे कोई बिकार सवार हो गया है जीव तो परमात्मा का अंस है जीव पर जब बिकार सवार होता है तो बिकार के बसीवूत होकर के जीव गलतियां करता है लेकिन अंतर है इंसान में और सैतान में जीव गलती करने के बाद उसे समझता है और गलती को मैसूस करता है और छमायाचना करता है तो वह जीव से देवता बन जाता है देवताओं पे गलती हुई तो वह स्विकार करते हैं लेकिन जो असुर होते हैं, जो राक्षस होते हैं गलती करने के बाद गलती को गलती नहीं मानते गलती को और अपनी ताकत मानते हैं अपना आवुशन मानते हैं वह से लोग अपने रोग को रोग समझते हैं तो वैद्दे के पास जाएंगे तो वैद्दे की मदद करेंगे कि आपको होगे मैं वही परेज करूँगा आपको होगे मैं वही दवाई खाऊंगा लेकिन आप बच्चेशी दवाई दो मेरे को देखो और मैं आपकी मदद करूंगा मैं पूरी तरह से आपको समर पेखूंगा करें यह मेरे का क्या अधिर को आपको जो बीमारी है नो फलाना की इस सब्सक्राइब सब्सक्राइब का अधितना तगणिया तोंगहाएं यह मरज और आबूशन बना लेता है तो फिर कोई वैद्यकाम नहीं कर पाता है और जब कोई अपनी बीमारी को निकालना चाहता है तो हर डॉक्टर साइथ इनके शमझे में नहीं आई तो उनके आ जाए या उनके आजाए वो स्वेध्म अपने आप मदद करता है उसका एहमकार नहीं करता है वो इनसान होता है और वो है उसके जीवन से मर्ज वो वीमारी निकल जाती है भारवती मैं यह नहीं कह रहा कि तुमारे गुर्देव वेकार है या खराव है ना तो हो सकता है यह ना टक करने के लिए भगवान ने तुमारे गुरुजी को यह पाट दिया हो कि तुम्हें ऐसा करना क्योंकि यह भगवान के परिकर है भगवान के पारसद है यह लीला के पात्र है तो भगवान ने सोचा कि संसार को सिच्छा देने के लिए तुम ऐसा करोगे फिर तुमारे साथ ऐसा होगा तो दुनिया समझ जाएगे इसलिए भगवान के जो परिकर है जो पारसद है उनमें अच्छाई गुरा ही नहीं देखना लेकिन उनसे समझ में आता है कि ऐसा होने से ऐसा होता है तुमारे गुरुजी ऐसे नहीं है तब कुछ सत्न सीता पारवती जी को मन में संतोस हुआ क्योंकि पहले सती जी भगत भोगी है और अब वो ऐसा कोई सब्द सुनना नहीं चाहती है जिससे गुर्देव के चरणों में थोड़ी सी भी निष्ठा कमजोर हो कतम होना ददूर की बाद कमजोर हो ऐसी तो कोई चर्चा भी वो सुनना नहीं चाहती है इसलिए परमेश्वर से स्वेम केने लगी नहीं नहीं ऐसा हो नहीं सकता और ऐसा हुआ भी हो तो आप इस कता को यहीं इस्टॉपिश बंद गरो क्योंकि कता स्रद्धा को और विश्वास को बढ़ाती भी है और कता स्रद्धा विश्वास को तोड़ती भी है यह कता वाच्चक के उपर निर्वर करता है यदि मंधरा कता कहें तो केकई और राम के प्रती बीच में जो विश्वास है और जो श्रद्धा है उसको तोड़ करके चकना चूर कर देती है मंधरा कता के दिया और ऐसी पुरानी कता है सत्योक्य कद्रू बेनिता ही दीने दुखा सत्योक्य कथा उठाती है कि कद्रू और बेनिता में एक वारी सौत सौती दोनों में आपस में जगडा हुआ उनके साथ ऐसा हुआ उनके साथ ऐसा हुआ के कई के तेरे साथ भी ऐसा नहों ऐसी शरश्टी खड़ी कर देता है ऐसा बगता तोडने वाला बगता मंधरा ने के कई को राम से दूर कर दिया ऐसी कता सुनाए और एक हनुमान जी हैं जो सीता और राम दूर हो गए थे ऐसी कथा सुनाई कि रासीता जी को राम से मिला दिया और राम को सीता जी से मिला दिया वक्ता, स्रद्धा और विश्वास को जोड़े ऐसे वक्ता का ही स्रवन करना चाहिए तोड़े तो नहीं हनुमान भी कथा और मंतरा भी कथा कहती है सीता जी जब कहती है न हनुमान जी से कि हनुमान मुझे भगवान ने क्यों भूला दिया मुझसे उन्हें क्यों सिकायत हो गई कोई गलती हो गई क्या कितनी अच्छी बात कहती है हनुमान जी तुम्हते प्रेम राम के दूना उदर मंतरा क्या कहती है कि यदि दसरजी को तुमसे प्रेम होता राम को तुमसे प्रेम होता के कही से कह रही है यदि दसरजी को प्रेम होता राम को तुमसे प्रेम होता कौसल्या को तुमसे प्रेम होता तो ये उतसब जो मन रहा है राम के राज तिलक का तुम्हें पूछी तक नहीं तुम्हें बता ही तक नहीं और तुम्हें पतावी है कब से हुरायोत सब पंदरे दिन हो गए यह मंतरा कथा कहती है और फिर क्या कितिया दोशन वैशना हमें कज लेने देन ने हमें तो कछी मिलनो नहंना हम दासी की दाsी रहेंगी हम तो तुम्हां भले कर देमार सोचते हैं हम तो सोचते हैं तुम्हें कहीं दुख कुछ देखें और नहीं जाएंगे एक वक्ता प्रताब भानू के यहां मुनी के वेश में और ऐसी कथा सुनाता है प्रताब भानू को प्रलोबन देता है जरा मरन दुखर रही ततनु ऐसा विकास दोंगा ऐसी संब्रिद्धी दोंगा यह यह दे दोंगा तुमें और तुम ऐसे हो जाओगे वैसे हो जाओगे वोसने पूछा कि कब होंगे वोले पहले अपने गुरु बंदवाय को पटगो वो तुमारा विकास नहीं कर सकता क्योंकि जब तक अपना सद गुरु बैटा है तब तक आशुरी सक्तियों का प्रवेश नहीं होगा जब तक उसके प्रती निष्ठा बैटी है विश्वास बैटा है तब तक अपने स्वार्थ की पूर्ती ये ये कपटमोनी करी नहीं सकता एकतनू करी नहीं सकता और अपना बिचित्र पर्चे देता है कि जब से ये आदि स्ष्टी हुई तबी से मैंने ये सरीर धार्ण किया है इसलिए मेरा नाम एकतनू है और ऐसी निष्ठा तोड़ देता है उसी के गुरू के चरणों से और ऐसे बिकास के प्रणों में आता है प्रताब बानू कि अपने गुरू का अपहरन करा देता है अपने गुरू का अपहरन अपने गुरू के प्रती अविश्वास संसे और एक तनू कहता है कि अब तक तेरे गुरू में किया भी क्या है बता तेरे लिए किया ही क्या है यदि तू मेरे समर्पे तो हो जा और सुन मुझे तो कोई जादा लेना देना नहीं है तेरे से और मैं तो जंगल में रहने वाला हूँ मुझे तो कोई ऐसा स्वारत नहीं है यह जो बात कही जाती इसका कारण जानते हो जिमि जिमि तापस कथई उदासा तिमि तिमि न्रिपाहि उपज़ विशवासा तिमि तिमि न्रिपाहि उपज़ विशवासा और जैसे प्रताब भानू ये देखता है कि इस सपस्वी की मेरे पर कितनी प्रीती है आखिर ये संत मुझे प्यार करते हैं मुझे प्रेयुम करते हैं मुझे चाहते हैं जो अपने सदगुरु के प्रती विशवास को तोड़े सरद्धा को तोड़े वो तुम्हे कितना भी चाहने वाला दिखता हो कोई सवाल है नहीं है चाहने वाला होगा पर तुम्हारे ही गुरु के चरणों में सरद्धा को पुष्ट करेगा तुम्हारे ही महापुरु के चरणों में सरद्धा को पानी देगा सीचेगा और जैसे प्रताब भानु को लगता है कि आप तो मुझे बहुत चाहते हो ऐसा क्यों तो क्या कहता है वो तपस्वी कि तुम्हारे शुभाव को देखकर तुम्हारे नेचर को देखकर के और एक बात घजव की कहता है लेकिन प्रताब भानु प्रेम में उसके बिकास का जो प्रलोग बन है और उससे मिलने वाला जो स्वार थी जो प्रेम है उसमें ऐसा पागल हो जाता कि सजी नहीं पाता प्रताब भानु जब अपना पर्चे देता है ना पर्चे देते समय पर्चे जूटा देता है और यह जूट उसमुनी को बहुत पसंद आता है यह जूट लेकिन प्रताब भानु को यह समझ में नहीं आता कि जिसको जूट इतना पसंद आ रहा है जिसको गलती इतनी पसंद आ रही है तो यह आदमी सच्चा हो कैसे सकता है जिसको गलतीयां इतनी पसंद है जिनको जूट इतना पसंद है तो जो बात चल लेए सकारात्मक विश्वास और नकारात्मक विश्वास तो यह के कई का जब तक सकारात्मक विश्वास था तो बाज होते हुए भी सकारात्मक विश्वास था बाज होते हुए भी के कई पुत्रवती हुई चोथे पन में जाकरके बढ़ापे में जाकरके विश्वास तूटा नहीं था सकारात्मक विश्वास था लेकिन जैसे ही नकारात्मक विश्वास शुरू हुआ तो प्राप्त हुआ परमात्मा भी जीवन से चला गया और कलंक प्राप्त हो गया कालिमा प्राप्त हो गई प्रताब भानू के सामने और केके के सामने दो कपटी वक्ता हैं बक्ता के रूप में जो शरद्धा को तोड़े जो विश्वास को तोड़े जो अंदर की भावनाओं को तोड़े लेकिन इन वक्ताओं की खास्यत होती है उसे तोड़ने के बाद अपने कुछ प्रलोबन ऐसा विकास ऐसा विकास ऐसी शम्रद्दी नारजी के नारजी जो है वह अपने जीवन में बहुत एक दरश्टी से देखा जाएं तो बहुत उंचाई से बहुत नीचे गिरें बंदर्वने काम ने पटका, क्रोध ने पटका, लोब ने पटका, मोह ने पटका, पुनिनारद कर मोह अपारा इतनी पटकें खाई, इतनी पिटाई हुई और इतने पिटे पिटाई महापुरुस से भी पार्वती ने बिश्वनात को पाया बहुत एक दृस्टी से सामाजे की दृस्टी से देखा जाए तो पिटा पिटा या महापरुस है लेकिन हमारी निष्टा यदी बिलकुल पक्ति है विशवास, पॉजिटिव, सकार आत्मक है तो हमारी निष्टा विशवास, विश्वनाथ को मिला देगी महापुरुष्छ तो पहले भी ऐसा ही था बाद में वैसा होगा बीच में कोई घटना आ गई तो आ गई मैं जाने कौन के जीवन में नहीं आ ती है न जागा हुआ हुँ न शोया हुआ हुआ खयालों में तेरे ही खोया हुआ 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 उठाता हूँ बेकार umli किशी पर अब तालियां बजाओंगे तुम को तुमारे मन की बाद कहूंगा मैं उठाता हूँ बेकार Umli किशी पर अरे कहां दूद का मैं भी धोया हुआ हूँ हम सब जड़ अपने को खोजने लगे तो समझ में आता है हम जिस पर उंगली उठा रहे हैं जिस अवगोंड पर उंगली उठा रहे हैं अंतर यह है कि उसका दिख गया है मेरा चुपा हुआ है उसका दिख गया है मेरा चुपा हुआ है जब तक मेरा चुपा हुआ है मैं सेहंसा बना हुआ हूँ वो बिल्ली बना हुआ है, जिस दर मेरा खुल जाएगा, मैं बिल्ली बन जाएगा, वो शैंसा बन जाएगा उंगली उठाने से पहले ये बास समझ में आ जाए कि उठाता हूँ बेकार उंगली किसी पर, कहां दूद का मैं भी धोया हुआ हूँ शरद्धा को जोड़े, विश्वास को जोड़े, वो है वक्ता, वो है महापुरुस्ट, वो है सज्जन, वो है संबंदी आदर करने के योग्य है, शीवा करने के योग्य है, संग करने के योग्य है, अपनाने के योग्य है वो जो स्रद्धा को तोड़े स्रद्धा को तोड़ने वाला अपनी कोशिस करे हिम्मत हो तो उसी को तोड़ दो और उसे न तोड़ सको तो उसके सम्मंद को तोड़ दो तो बच जाओगे आगे वाले सम्मंद आगे विकास के मारग में चले जाओगे हरी हर निनिन्दा सोनै जोकाना होई पापगो गात समाना कोई नकारात्मक व्यक्ति दिखे और वो चर्चा चलाए और तुम्हे उस चर्चा से बचना हो तो प्रसंग बदल देना और मैं तो एक बात कहता हूँ हमें किसी डॉक्टर ने हमारी बड़ी मर्ज को ठीक किया हमारी किसी मर्ज को ठीक किया और उस डॉक्टर पर हमें बड़ा विश्वास है हम उस बैद्दे के बड़े फैन है ठीक है तो उस बैद्दे के गुणगान मत गाते फिरो क्योंकि तुम ठीक कर दिये हो जरूरी नहीं कि वो सब को ठीक कर दे जरूरी नहीं है क्योंकि हर व्यक्ति की ताशीर अलग है हर व्यक्ति का प्रकर्ति सरीर का नेचर अलग है तुम ठीक कर दियो तुमें कभी परेशानी हो तो चुपचप दवाई ले आओ अपना काम करो बहुत से लोग तो अपने डॉक्टर की पूछे लड़ वेटते हैं मेरा डॉक्टर यूँ मेरा डॉक्टर यूँ अले बहुत से तो बिचित्र लोग होते मैं क्या वधा हूँ सदुगुरू के संग तो एक एक और बात होती है सदुगुरू भी डॉक्टर है वेद्य है लेकिन एक दिक्कत होती है क्या सदगुरु की दवाई जो होती है उसे तो लोग खाते ही नहीं है सदगुरु ने कोई सब्द दिया कोई साधना दी नहीं वो क्या करते हैं जैसे काओ वैद दिने हैं कोई दवाई को परचा लेके देदो अब दवाई तो लायो नहीं परचा दलो और की आरती उतारी के गुरुदेव ठीक करो आरती दवाई की आरती परचा की आरती उतार रहे हैं साधना जो बताई है जो काम बताया है उसे सेवर नहीं करते और दूसरों से लड़ वैटते हैं कभी कभी तो हमारा डॉक्टर यूँ ऐसी ऐसा उसे आ रहे हैं ऐसा वो है न खुद दवाई खाते हैं और न किसी दूसरे को वे गुरुओं के सिश्य नहीं होते हैं वे गुरुओं के दुसमन होते हैं जोग जोगति तप मंत्र प्रभावू और फलाई तवई जब करिये दुरावू लेकिन मैं एक बात और जोड़ रहा हूँ जो महापुरस आपको साधना दे आपको मंत्र दे आपको ज्यान दे आपके विकारों की उसे चिंता हो मिटाने की तो महापुरस एक बात और कहेगा तुम से कि तुम मेरी बताई हुई साधना कर रहे हो न बोले हाँ उसे गुप्त रख रहे हो न बोले हाँ तो मैं एक बात और कहुँगा कि जैसे साधना को गुप्त रखते हो ऐसे हो सके तो गुरू को भी गुप्त ही रखना बहुत ज्यादा फाइदा होगा गुरू को ज्यादा गाने की जरुवत नहीं है क्योंकि गुरू को तुम जितना ज़्या गाओगे तुम जो नकारात्म की तक्त्व है उतनी तुमारे द्रुश्मन हान उसे गाने की जरुष्वत नहीं है नार्ज जी कभी नहीं कहते है कि कि मैं राम का सेवप हूं वो तो कंस के यहां जाते हैं कंस के यहां भी जाते हैं रावड के यहां भी जाते हैं राम के यहां भी जाते हैं कृष्ण के यहां भी जाते हैं यह दि वो इस्पेसल व्यक्तिगत राम के हो जाएं तो रावड के दुस्मन हो जाएंगे व्यक्तिगत राम के बन जाए हैं तो कंस के दुसमन हो जाएंगे क्रिशन के बन जाएं तो व्यक्तिगत ओपन में जब एक नारज जी है तो भगवान के भी पक के इसमें तो कोई सक नहीं है लेकिन वो गाते नहीं है कि मैं तो राम का पक्ष दरूँ मैं कृष्ण का पक्ष दरूँ मैं रावड का दुश्मन हूँ ना वो सब के हित ऐसी है महापुरुष सब का हित ऐसी होता है हर सज्जन सब का हित तुम भी सब का भला चाहते हो रोड पर कोई आदमी बहुत बुरी तरह पिट रहा हो तुम सबसे मैं पूछ लूँ क्या उस पुठती पिटते हुए आदमी को तुम देख पाओगे बोलो बोलो नहीं देख पाओगे जितनी अपनी सामरत होगी कोशिस करोगे भाईया जा कोई बचाओ अरे भाईया जायो कोई बचाओ तागत हो कि तुम खुद बचाओं तुम सब के हित ऐसी हो लेकिन समझ नहीं पाते है उस बात को सब का हित ऐसी है वही तो संत है चाहिए वो पेंट सर्ट में हो कुर्टा पज़मा में चाहिए डाड़ी मूच में सब मुड़ा के वही तो संत है जो सब के प्रती हित्त की भावना रखता है जो सब को सुखी देखना चाहता है वही तो संत है पार्वती तुमारे जो गुरुजी है न वो बहुत अच्छे है वो भगवान को कभी साप नहीं दे सकते ये मैं भी जानता हूँ लेकिन किनी कारणों से एक बार ऐसा हुआ एक लीला करी उन्होंने एक नाटक किया दुनिया को समझाने के लिए तब कुछ पार्वती को संतोष हुआ भगवान क्या कारण बन गया था का अपराध रमापते की ना भगवान ने क्या अपराध किया था अपने गुरुदेव में जो स्रद्धा और विश्वास हैं उनकी कोई जड़ हला दे जड़ हिला दे कोई एक आद टैनी काट दे तो कोई दिक्कत नहीं बट विश्वास अचला निजा धर्मा फूट आएगा कोई बड़ी-बड़ी साखाओं को काट दे तो भी फूट आएगा कोई आदी पीड को काट दे तो भी फूट आएगा लेकिन उनसे ज़्यादा साथदान रहना है जो जड़ों को हिलाते हैं जो जड़ों को हिलाते हैं उनसे साथदान रहना है क्योंकि जड़ हिल जाती है और मैं एक मात कहूंगा थोड़ी देर में ही जिन पेड़ों की जड़ हिल जाए वो पेड़ दो कोड़ी के है थोड़ी देर में ही कोई भी जिस पेड़ की जड़ हिला दे वो पेड़े ही दो कोड़ी का है जिसे विश्वास को कोई भी टगमगा दे जिसे विश्वास को कोई भी हिला दे वो विश्वास अटल विश्वास नहीं है अटल निज धर्मा वो बट नहीं है प्रयाग राज का वो कोई होगा अंडवा फंडवा अकवा फगवा अरे उस विश्वास की जड़ को कौन हिला सकता है उस पीपल के कोई पीड में मूड मार मार के मर जा कौन हिला सकता है हिलाने वाले का मूड फूट या तो दोबारा आएगा ही नहीं जो पीपल को हिलाने आया और वो मूड मारा तो मूड ही फूट जाए फिर दोवारा कहा आप नहीं जाएंगे तो आपके मूड़ी भूटे कुछ और नहीं भूट जाएंगे और हम लोगों के विश्वास थोड़े से डगमगाने लगें तो कहां बटक हैं बटक हैं नहीं सरम की बाद है एक पीपल के व्रच को उखाडने के लिए चार आदमियों को कम से कम दस दिन लगेंगे फावडेश और खुदाली से और थोड़ी भी साबदानी चूकी उखाडने में और उनके उपर इगर पर तो चारो को चारो गई जिनका विश्वास डोल जाए वो दो कोड़ी का है विश्वास नाम ही उसका है जिससे कोई हिला न सका है जिससे कोई डिगा न सका है भट विश्वास अचल निज धर्मा तीरत राज राग शुकरमा पारवती एक बार नारज जी ने तुमारे गुरु जी ने बहुत तगड़ी साधना करी साधना में यहां तक साधना उच्चकोटी की पहुँच गई कि कामदेव को भी तुमारे गुरु देव ने पराश्ट कर दिया अच्छा वले हाँ लेकिन एक वाद ज्यान रखना बीमारी को ठीक करने वाली प्रत्यक एलो पैथी दवाई के पीछे एक साध इफेक्ट होता है नहीं समझ में आई बीमारी को ठीक करने वाली प्रत्यक एलो पैथी की जो दवाई है एलोपेथिक जो दवाई है उसके पीछे एक साइड इफेक्ट छुपा रहता है साइड इफेक्ट को मारने की एक अलग से फिर एक टैवलेट एक गोली संग चलती है ऐसे ही बिकारों को बिकार माने रोग मानसिक जो बिकार हैं उन्हें मिटाने के लिए जो जो साधन किये जाते हैं उन साधनों के पीछे एक एक साइड इफेक्ट छुपा रहता है उस साइड इफेक्ट को मारने के लिए सदगुरु के सानित्यका सरदगुरु की सेवा का बहुत अनूपान जरूरी है जैसे बिकारों को निश्ट करने के लिए सदगुरु की सेवा है लेकिन उस साधन में से भी पीछे से एक साइड इफेक्ट होता है क्या? गुरु पदपंकजस सेवा लेकिन इस सेवा को करोगे तो पीछे से एक साइड इफेक्ट होगा सेवा करने का मान उपजएगा मैं सबसे नजदिक हूँ, सबसे प्यारा हूँ और मैंने इतनी सेवा किया है, मुझे बहुत मानते हो तुम्हें कभी मिलना हो तो बता देना, मुलाकात करा देना मान इसलिए तुरंथ एक साइड फेक्ट को रुकने वाली टैवडेट दी तुलसी भावा ने कि गुरू पदपंकजा सेवा, तीसरी भगते अमान इस सेवा को मान रहे तो हो करके करना, इसका ध्यान रखना कि इमान तो नहीं आ रहा अब इमानी तो नहीं बन रहे हमारे अंदर ये तो व्रति नहीं आ रहे बिकारों को मिटाने का सादने, भगवान की कता का गान करना लेकिन पीछे से उपज़ पड़ता एक और साइड इफेक्ट क्या कथा कहीं कपट तो नहीं दे रही, कथा कपट दे सकती है बोले कैशे, जैसे मन्थरा कथा कह रही है भगवान के गुणानवादी तो कहा रही है, राम की चर्चा कर रही है लेकिन कहीं उसकी आड में उसके पीछे से कहीं अपना उद्देश कुछ और तो नहीं है मन्थरा का उद्देश से अलग है, एक तनू का उद्देश से अलग है तो और एक और है, काल नेमी चर्चा तो राम की, लेकिन पी भीतर छुपा है, उसका उद्देश कुछ है और इसलिए ये जो साइड इफेक्ट है न, इसके लिए कहा चोथी भगति मम गुनगन करें कपट तजिकान यदि कथा का गान कपट को तजिके है तो तो विकार को नश्ट करेगा ये एक विकार और बढ़ गया, कपट और बढ़ गया तो हर एक साधन के पीछे एक विकार पन अपने लगता है और उसको समझते हुए महापुरुष के सानित्य में जब हम आगे वड़ते हैं, तो सही माइने में आगे वड़ते हैं परवती है सहल्याद बहुत अच्छी साधना की थी तुमारे गुर्देव ने लेकन पताए क्या हुआ, मुले हाँ, एक दिक्कत हो गई साधना की थी विकारों को मिटाने के लिए उन्हें साधना का ही एहंकार हो गया हैं, मुले हाँ कैसे पता लगा के एहंकार हो गया एहंकारी व्यक्ति है ना उससे कोई अच्छा काम आ जाए तो जब तक 10-20 लोगों में शेयर नहीं कर लेता तब तक उसे चैन पड़ता ही नहीं मैंने कुछ अच्छा काम किया लोगों ने जाना ही नहीं तो अच्छा करने का फाइदा ही क्या हुआ वो सामाजिक फाइदा बहुत चाहता है कभी-कभी ये कथाएं वैसी होती है ना चंदा के लिए या कुछ एखटा करने लिए तो नाम बुलता है तो देने वालों की लाईन लग जाती है और नाम भी ले ले इना यह नहीं बुल लाई पर लोट जाए पहले नहीं है कि आप मुणला देन जो Tigre और पांच देने अट स्तारें किया कि आंच लिफ दिन मन तो नहीं है और सबक्राइब किने मात पांच जार मत अच्छा करने पर ही त intuitively सामाजिक एहंकार जो भीतर बैठा रहता है वो समाज में रिस्पॉंस चाहता है और सामाजिक रिस्पॉंस मिले न मिले ऐसी व्रत्ती आ जाए तो फिर कोई साधन एहंकार नहीं दे पाएगा एक बार तुलसी दाश जी को उसमें अकवर का राज्ज था फतिपुर्शीकरी आगरा के पास में वह कि दो बड़ी चर्चा थी तुलसी दाश जी की बहुत उसचोड़िक के संत हैं और बहुत अच्छे है तो उसने जाकर को उपर वेह कर आ हमारे के पास पहुँची चिटी में क्या लिखा था कि संतनों काहा सीकरी सोकां मैं राजा महराज से कुछ चाता तो हूँ नहीं फिर मैं क्यूं जाओं उसे जरूरत हो तो कभी वेरी कुटिया पर वो आजा और मुझे तुम्हा जाने में नुक्सानी नुक्साने क्या नुक्साने आबत जात पनहियां तूटे आबत जात पनहियां तूटे आबत जात पनहियां तूटे विशर जाए हरना संतनों काहा सिकरिशो संतनों काहा सिकरिशो कर दो कर दो कर दो कर दो ये जो चिट्थी तुलसी दाशी की नहीं थी मैं भूल कर रहा था उनका नाम था कुम्भन दाश संतैनों कहां सीकरी शुकाँ आवत जात पनयां तूटे आवत जात पनयां तूटे विशरी जात विशर जाए हर नाम संतन पहाजी के दी समाँ संतैनों कहां सीकरी शुकाँ पारवती नारद बाबा है ना उन्होंने तुरंत अपनी जो विजय प्राप्त की थी उसे छुपा के नहीं रख पाए बोले बाबा से जाके सुना दी और वहां भी संतोसन मिला जाओ कि बोले बाबा ने मना की थी कि इस चर्चा को मेरे सामने तो कह दिया पर स्री अरी के सामने मत कह देना फिर छूट चा रहे थे छूट नारद जी बोले नहीं नहीं अम अपनियों से थोड़ी कजु कहेंगे अब चर्चा चल लगी बाचीत मौते ने कर जा तो बोले ने कर गई तो गड़ बड़ रही है लेकिन वह याओ एक बात तो सब समझे ले हम लोग जिस समय सद्गुरू की बात अच्छी ना लगया तो समझना कहीं न कहीं कोई खीच रहा है हमारा दुरभाग्या सद्गुरू की बात अच्छी ना लगया तो दुरभाग के कहीं न कहीं कहीं खीच रहा है क्यों मात पिता और गुरू की बात बी नहीं विचार करिय सुभजानी ये नारजी का दुरभाग्या खीच रहा है और उन्हें शिव की बात अच्छी नहीं लग रहे जम नहीं रहे बात दिमाग में बैट नहीं रहे हैं प्यारेयो बट्टा पर जो इट छपती है न इट उसका एक साचा होता है हर बट्टा का साचा अलग अलग होता है हमारी बुद्धी का साचा अलग है उसमें जो विचार छपके निकल लहा है लेकिन सदगुरू की जो पहुँच है उसका साचा अलग है उससे छपके जो विचार निकल लहा है वो तुमारी बुद्धी के साचे में यदि सही सही न बैठ है तो अपने ही सांचे में गड़वर समझना गुरुदेव के सांचे में गड़वर हो नहीं सकते हैं क्योंकि वो सांचा बहुत पुराना है बहुत आगे पीछे की सोच करके वो सांचे को बनाया गया है लेकिन हम सबसे पहले वहां से बेचार आया फिर अपने बुद्धी के सांचे में डाले के देगा जमी नहीं रहा है यह फिटे ही नहीं बैट रहा है यह इंट कैसी है गड़वड़ है दीवार खराब कर देगी कि अरे अपने सांचे में रख करके मत देखो घूत खंडावी दे दे उसे फिटकर के दीवार बनाने की कोशिस करूँ अपने सांचे में मत डालो अच्छे जो कारीगर होते हैं वो खंडे को भी इंट बना लेते हैं और हम इंट को भी इंट न समझें महापुरसों के दिये हुए सद बिचार को भी सद बिचार न समझ पाए तो हमने अपना साचा इतना गड़वड कर लिया है उसमें कोई रेंच आ गई है रेंच कुटिल रेंच का मतलब तो कुटिल है था है पारवती तुमारे गुरुदेव सीधे भगवान के पास में गई है अब यहां नारज जी किसकी खोज में है पता है क्यों बटक रहें यह साधना करी तो साधना में आनंद आ रहा तो करते रहते साधना करने के बाद यह बटक क्यों रहे है एक पंक्ती थी बड़ी प्यारी मुझे दिमाग से निकल गए यह उसका भाव सुना रहा हूँ किसी संत ने गई है कि मेरी जो कामना की जो कुतिया है ना कामना की कुतिया यह मुझे दर-दर गमाती फिरती है यहां से एक टूका मिल जा, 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 तो जब यह बुद्धी है न, जब यह कामना से बर जाती है, तो एक बुद्धी ही कुतिया बन जाती है, फिर सम्मान का एक एक टूका लेने के लिए, दरदर की कुछ कि मेरी का मेरी जो कामना है जब उनसे बुद्धी घर जाती है तो बुद्धी नहीं तो कुटिया बन जाती है और यहां से सम्मान मिलें का वहां चलें आपने बहुत से लोगों को देखा होगा दिन में कम से कम चार जगर बैट के तो आएंगे कुछ जूटी अपनी कहेंगे कुछ जूटी उनकी सुनेंगे कुछ थोड़ी ची बड़ाई पालेंगे और जहां जहां उन्हें प्रसंसा मिलेगी वहीं जाएंगे कौन भुमा रही है कुटिया ये नारच जी को इतना आनंदा रहा था साधना में फिर ये क्यों जाने जगए जगए साधना में काफी दिन हो गए और साधना के से निकलने के बाद भी नारच जी काफी दिन तक घर से बाहर नहीं गए क्यों नहीं गए पता है एक कारण था जैसे ही कामदेव को जीता नारच जी ने और कामदेव जी से कह दिया कि इंदर से कह देना मुझे उसकी राजी की जरूत नहीं है मैं केवल काम बिजेता नहीं हूँ, मैं लोब बिजेता भी हूँ मुझे राजी की जरूत नहीं है और कह देना सबसे जरूर, जरूर कह देना तो नारज जी ने सोचा कि जब मैं काम बिजेता हो गया हूँ तो चार तरफ चरचा तो फैली गई होगी तो अब तो लोग मुझे खुद ही बुलाएंगे या दर्शन करने मेरे आएंगे लेकिन जब बहुत दिना हो कोई फटे कई ने तब नारज जी बोले वापन नहीं चले हैं अब कोई यहां आभिवारो अपन नहीं चले हैं तब भे खुद निकले आश्रम से इदर लच्षमी जी भगवान से कह रहे थी श्री हरी से कि भगवन बहुत दिनों से नारज जी नहीं आये आपने कोई ख़वर ही नहीं ली उनकी भगवान ने एक बड़ी प्यारी बाद गई तुम कह रहे हो कि ख़वर नहीं ली बस अब ख़वर लेनी वाला हूँ और ऐसी ख़वर लूँगा ऐसी ख़वर लूँगा लच्षमी जी बोली मतलव क्या है आपका कहने का बोली बस समय आ रहा है उनकी ख़वर लेने का बगवान तो सब बैटे बैटे देख रहे कि नारज के मन में क्या चल लाए क्योंकि और प्रेर का रगवन सब लिभूशन है उनकी भगवान मन में ही बैटे के देख रहे थे नारज जी और हनुमान ये दोनों ही भगवान के स्वेवते हैं दोनों ही रामबुन गाते हैं दोनों के हाथ में वीना रहती है वीना नहीं वो क्या होते हैं जो भी खटताल हनुमान जी भी और नारज जी भी दोनों हरी के स्वेवत हैं लेकिन दोनों में बढ़ा अंतर है हनुमान जी या तो राम का प्यार चाहते हैं या राम की प्रसंदता चाहते हैं लेकिन नारज जी राम को भी चाह लेते हैं और कभी-कभी काम को भी चाह लेते हैं और कभी-कभी नाम को भी चाह लेते हैं लेकिन हनमान जी शिवाय राम के और कुछ नहीं चाहते जे नहें न चाहिय कब हम कच्छु तो मसर सहे जसने अनमान जी राम की प्रसंदता चाहते हैं और नारज जी अपनी प्रसंदता चाहते हैं साधना तो हनमान भी करते हैं और साधना बोला करो भाई नारज जी भी करते हैं और आका समार्ग में हनमान जी भी उड़ते हैं लेकिन नारज जी बैसे उड़ता है लेना ये कर देना दो लेकिन हनमान जी जब उड़ते हैं तो किसी काम से उड़ते हैं किसी न किसी हो नारत झिवे से लृह जाना तो कि नारत झी चक्कर में तो बदनाव हो गए है और करें और दर करिकर उठिर करें दो किसी हुआ काम से उड़ते हैं तै कि quantity काम का मिन्सक्राण की नि डुलता है रहत hints Kunow के पास तो यह उत्तर भी नहीं होता जब कोई पूचा कैसे आई साहां अरे वैसे ही चले आई है वैसे चले आई कि लेकर हनुमान जी की जो ओडान है ना वो प्रियोजन से होती है हनुमान जी की जो ओडान है वो या तो राम की खोज में है या भक्ती की खोज में है और विश्वास तो स्वैम हनुमान है हनुमान को विश्वास कहते हैं पता था है विश्वास कैसे हो जाएंगा हनुमान जी पता किसी को संकरस्वयमा के सरी नंदन संकरस्वयमा के सरी नंदन संकरस्वयमा के सरी नंदन किताब में तो सुमन है लेकं हम नहीं कह रहे Greek हम तो कहेंगे संकरस्वयमा के सरी नंदन क्योंकि वेई तो सिवही तो हनुमान है विश्वास हो गए न तो स्वयम विश्वास है हनुमान लेकिन राम की खोज में या भक्ति की खोज में रहता है और नारज जी राम की नहीं, कभी-कभी नाम की खोज में चल पड़ते हैं, कभी-कभी काम की खोज में चल पड़ते हैं, लेकिन हनुमान जी इस रास्ति पर कभी पाऊं नहीं रखते हैं। हनुमान जी के हरदे में रामन घैन सीता मन वसिया प्रभुचरित सुनिवे को रैशिया प्रभुचरित सुन वे को रैशिया प्रभुचरित सुनिवे को रैशिया अनुमान जी रामचरित सुनते हैं और रामचरित सुनाते हैं और नारज जी कभी-कभी कामचरित सुनते हैं देखते हैं और कभी-कभी कामचरित सुनाते भी हैं जब शंकर भगवान के पास गए तो शंकर भगवान बड़े खुश भई के नारज जी आ रहे हैं राम कथा सुनाएंगे राम कथा लेकर जैसे मूँ खोला नारज जी ने राम चरित तो कई सौकोस तक नहीं थे उस दिन तो तो मारचरीत मारमाने काम मारमाने काम मारचरीत सब सिवही सुनाएं मारचरीत सब सिवही सुनाएं तो जो कभी राम चर्चा कर ले कभी काम चर्चा कर ले तो नजाने किसका दाव कब लग जा हैं लेकिन हनुमान जी नए किसलिये नारच जी के जीवन में विकार कूद बैठे जबके नारच जी से बड़े बड़े काम तो हनुमान जी ने किया है वह कैसे है राम जी चले न कि नारच जी की बना नहीं लिखा कि राम जी चले ना नारच जी के बिना ऐसा नहीं है कि याद नहीं है एक पंक भी नहीं है दुनिया चले ना स्री राम के बिना दुनिया चले ना स्री राम के बिना राम जी चले ना हनुआन के बिना राम जी चले ना हनुआन के बिना दुनिया चले ना स्री राम के बिना राम जी चले ना हनुआन के बिना राम जी चले ना हनुआन के बिना दुनिया चले ना स्री राम के बिना राम जी चले ना हनुआन के बिना नारज जी के बिना तो राम जी चलते हैं को क्योंकि ऐसा भक्त तो कोई कोई होता है जिसके बिना भगवान न चले बही आओ नारज जी के अंदर साधना का एहनकार हो जाता है लेकिन हनुआन जी तो जो करते हैं न उनके मुँपे कोई कहने लगे तो दर्ती पे गिर जाते हैं कान पकड़ लेते हैं राम राम मैं और सेवा मैं तो कुछ करही नहीं पाता हूं सेवा के मामले में तो एक हनुमान जी और एक भरत जी महराज अभिमान रहित काम रहित लोब रहित सेवा है इन दोनों की साधना है इन दोनों की लेकिन नारज जी नारज जी जब श्री हरी से मिलने के लिए गए ना महापुरुस का महापुरुस से सम्मान पाने की इच्छा मत करना महापुरुस से सम्मान नहीं महापुरुस का प्यार पाना चाहिए प्यार पाना अलग बात है और सम्मान पाना अलग बात है महापुरुस कोई तुमसे तू तड़ाक बोले अपने पन में बोले तो अच्छी बात है प्यार दे अच्छी बात है तुम्हारा सम्मान करे तुमसे सम्मान पूर्वक बोले अच्छी बात नहीं यदि ऐसा हो तो कभी निवेदन करके कहना कि आप जब ऐसे बोलते हो ना तो बहुत अच्छा लगता है आप जब सेवा का मौका देते हो ना तो बहुत अच्छा लगता है और यदि सम्मान पूरवक बोली गई बातें अच्छी लगने लगए तो समझना बीतर बुखार आ गया बीमारी पेंदा हो गई आप लोग जानते होंगे कभी-कभी धूप जो बड़ी मीटी-मीटी लगती है गर्मियों में भी तो अंदर कोई बुखार जब होता है न तब धूप जो बड़ी मीटी-मीटी लगती है भरी दुपेरी में और सर्दी चड़ाती है और धूप अच्छी लगने लगती है तो वो धूप फिर फायदेवन्द नहीं होती वो संकित करती है कि बीतर तेरे कोई नो कोई घड़वडी है महापुर्श से सम्मान की चाहन हो और एक दूसरी बात महापुर्श का पार पाने की इच्छा नहीं रखनी चाहिए कि हमने बड़े-बड़े महापुर्शों का पार पाया पार नहीं महापुर्शों का प्यार पाने की इच्छा रखनी चाहिए पार पाने वाले गाटे में रह जाते हैं और प्यार पाने वाले फाइदे में रोगते हैं नारत जी जैसे गए न भगवान के पास तरी अरी के पास में तो भगवान ने चेक करके देखा कि इन्हें यदि सम्मान मेरे द्वारा दिया गया सम्मान मैं इनका बाप हूँ, गुरु हूँ, परमातमा हूँ सब कुछ हूँ मेरे समर पित है नारद लेकिन चेक कर रख देखा कि यदि मैंने भी सम्मान की खुराग दी और मीठी लगी तो समझना बहुत जादा गड़ बड़ी है तो जैसे ही नारद जी गए तो श्री हरी ने अपने आसन से खड़े होकर के नारद जी को सम्मान दिया पहले खड़े नहीं होते थे अपना गुरू अपना पिता अपनी मा कहीं घर में बैटे हैं कहीं बैटे हैं आप जाओ तो ठीक है जाके बैठ याओ प्रणाम करके वो तुम्हारे लिए खड़े हो और फिर दरवाजे तक आए ऐसी इच्छा रखना और ऐसे ब्यवार को सहन कर जाना भी अनचेत होगा अच्छा लग रहा है तो तो बहुत ही गड़ बड़े दो-चार आदमी संग में हैं और फिर गुरुजी उटके आए तो दो-चार आदमी देखो और लेते हैं कि देखो आ रहे हैं न गुरुजी चल के समझना भीमारी बहुत तकड़ी पल रही है तो जैसे ही श्री अरी खड़े उकर के आए हैरसी मिले अच्छी से रागा हो हरसी मिले उठी रमान के ता हरसी मिले उठी रमान के ता लेकर नारची नी यह नहीं कहा कि आप तो पहले बैटे ही रहते थे आज क्यों खड़े हो गए नारची को ऐसा लगा कि हमें थोड़ा काम बिजेता हो गया हम न तो अब तो भगवान को भी रिस्पॉंस तो देना ही पड़ेगा अब डिगरी तो बढ़ी है अपनी पोस्ट तो बढ़ी है इसलिए आप भगवान भी मानने लगए अब तो भगवान भी मान गए आप क्या यह एहंकार को पानी लगए नारची काम पर बिजे प्राप्त करके आए भगवान से मिले और हनमान जी भी मोहपर बिजे लंका को जला करके मोहपर बिजे पा करके भक्ती की सुद पा करके भक्ती का आशिरवान ले करके आए और राम जी के सामने जैसे ही आए और राम जी ने कहा तुमने जो काम किया है मैं इसका रुड़क इस जिंदगी में कभी चुका नहीं सकता ये तने में तो हनमान जी पामन में गिर पड़े हैं खड़े नहीं रहे कहां सोता है इस आप जाम का यूड़ी बात है लाए हां तो लाए है थोड़ा बंदर कोहर पुरा ले देखो देखो क्या कह रहे है समझे हा नहीं हर्मान जी ऐसे गिरे ऐसे गिरे बार बार प्रभु चहहीं उठावा बार बार प्रभु चहहीं उठावा उठाई नहीं रहे है जैसे जैसे तैसे हनुमान जी को उठाया बगवान ने तो देखा आँखों में पानी है हनुमान मैं बड़ा खुश हुआ तू आँखों में बुले मुझे ऐसी आशा नहीं थी कि आप मेरा सम्मान करोगे मैं तो यह आश लेकर क्या है था कि आप मुझे गले लगाओगे तुरंत राम ने हनुमान को गले लगाया फिर कि तू प्यार पाना चाहता है ना ले मेरा प्यार भगवन कभी भी मुझे सम्मान मत देना मुझे प्यार देना मुझे स्नेह देना मुझे आशिरवात देना मेरे पर अपनी करपाद रिष्टी रखना और मैंने तो मैं तो एक प्राज्टना और कर रहा हूँ मेरे अंदर सम्मान पाने की भावना कहीं आ न जाए इसका ख्यार लखना ये बात कही उपज न पाए महियाओ ये चोटी चोटी सी बात हैं जीवन में बड़े काम आती है हम कभी कभी सम्मान कोई प्यार समझ बैठते है बड़ी सतरकता इसलिए तो का सवते सेवक धरम कठोरा सम्मान में हाँ प्यार बातसल्य श्नेह इन दोनों में बड़ा सुक्षमसा अंतर रहता है जब हमारे अंदर प्यार पाने के इच्छा हो जाएगी और सम्मान पाने के इच्छा खतम हो जाएगी तो बहरी सवा में सदुग्रू हमें डाट देगा तो हमें अच्छा ही लगेगा हमारे अंदर ये पुष्टी होने लगेगी कि अभी अपना पन खतम नहीं हुआ इसलिए डांटा जा रहा है जिस दिन अपना पन खतम हो जाएगा उस दिन डांटना खतम हो जाएगा मिले जमाने की सारी खुषियां मगर न मुझे को करूर देना में जमाने की सारी खुषियां मगर न मुझे को करूर देना मैं मागर तुपसे बेरे प्यारे में मागर तुपसे मेरे प्यारे उस जी दे बुझे को जरूर देना पेले जबाने की सारी खुसियां बगर न मुझे बोगर मूर देड़ा नदे न चाहि कुबेर का धन मगर सदी का सभूर देना उठा के सरत जी सभू जहां उठा के सरत जी सभू जहां पूप निए जद जरूर दे मिते जमाने की सारी खुसियां मगर न मुझे बोगर देना तुमारी रह्मत सदा ही परसे हजार सुक भूगो किस जहां के हजार सुक भूगो किस जहां के अमीर बन के हसु किसी पे ना कितना मुझे को दरूर देना तिने जाने की सारी खुसियां मगर न मुझे को दरूर देना ना पेर कोई न दिल में अपरत नहीं प्यारी पंगतियां ना पेर कोई न दिल में अपरत नजर न आये कही बुराई न पेर कोई न दिल में अपरत न दिल में तू ही तू दे दिखाई न दिल में तू भी तू दे दिखाई नजर को मेरी बुर देना मिले जमाने की सारी कुसियां अगर न मुझे को दरूर देना लिखनवालिये लिखनवालिये तू होकर दयाल लिख दे लिखनवालिये तू होकर दयाल लिख दे मैं दिल में तू दिल में तू दा प्यार लिख दे लिखनवालिये लिखनवालिये तू होकर दयाल लिख दे मेरी जिन्दगी में गुरुदा प्यार लिख दे जिन्दगी में गुरुदा प्यार लिख दे तालिया जय बोले है हरी जय बोले जय बोले मेरी जिन्दगी में गुरु का प्यार दिखते मेरी इरते में सद गुरु का प्यार दिखते में दिल बीच गुरु दाँ प्यार लिख दे हनुमान मैंने तुझे दिल से लगाया है अब मैं तेरा कभी सम्मान नहीं करूगा प्यार दूगा तो चलेगा न हाँ भगवन आपको प्यार बहुत बहुत काम की चीज़ है भगवन मुझे ऐसे उपाय भी बताना कि आपका प्यार किन किन उपायों से मिलता है हनुमान वो सारे उपाय तेरे अंदर अल्लेडी पहले से मौझूद है मैं क्या बताऊँ प्यार पाने के जितने सादन है तेरे अंदर सब कि सब मौझूद है बार बार प्रभुचह ही उठा लेकिन हन्मान उठते नहीं है तब भगवान ने दिल से लगा रहा है बड़ा प्यारा प्रसंग है ये तोनों के समन्दे का लेकिन अभी आपके अर्द विश्राम का समय हो गया है पानी वेगेरा पी करके फिर बैठो फिर प्रसंग को आगे बढ़ाएं